Student, welcome to brainchild IAS academy. जैसा कि आपने आ, कुछ दिन पहले न्यूज़ में सुना होगा कि चीन में आ, एक मिस्टीरियस Pneumonia Outbreak हुआ है और ये जो मिस्टीरियस Pneumonia Outbreak है ये हमारे लिए, ये पूरे विश्व के लिए एक चिंता का विषय है, क्योंकि आ, आपको पता है कि जो आ, पिछला जो coronavirus आ, जो फैला था पूरे विश्व में covid19, आ, जो नोवेल वायरस था आ, वो चाइना से ही आ, फैला था। तो इस बार पूरे विश्व को ये चिंता है कि कहीं ये कोई एक नया, एक कोई नया नोवेल वायरस तो नहीं है। नोवेल वायरस वो वायरस होते हैं जो न्यूली, न्यू वायरस होते हैं, नोवस वायरस होते हैं और जो इससे पहले कभी भी ह्यूमन को अफेक्ट नहीं किए, किए हों, ऐसे वायरस को नोवेल वायरस कहा जाता है। तो पूरे विश्व में यह चिंता है कि ये covid19 की तरह, coronavirus की तरह कहीं कोई नोवेल वायरस तो नहीं है। बट जैसा कि डब्ल्यू एच ओ ने चीन से इस वायरस पे जो है एडिशनल इंफॉर्मेशन मांगा है और इसके बारे में जो जितनी भी जानकारी है उसको शेयर करने की बात कही है। आ, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा है कि चीन के कई सारे हॉस्पिटल्स बच्चों से भरे हुए हैं, मतलब वहाँ का बेड जो है वो बीमार व्यक्तियों से, खासकर बच्चों से भरा हुआ है। यानी ये ज़्यादा, ये जो pneumonia है, जो मिस्टीरियस Pneumonia है, वो बच्चों में ज़्यादातर फैल रहा है। अगर इसके कॉज को, कॉज के बारे में एनालाइज करें तो अभी तक कोई भी जो, जो क्लियर कॉज सामने नहीं आया है। बट कुछ एक्सपर्ट का कहना है कि इतने covid19 के समय इतने दिनों तक जो रेस्ट्रिक्शन लगाया गया, लॉकडाउन जो, लॉकडाउन के रेस्ट्रिक्शन जो लगाए गए, उसको जब हटाया गया तो हटाने के बाद इस तरह का ये आफ्टर इफेक्ट देखने को मिल रहा है। यानी ये जो मिस्टीरियस Pneumonia है वो एक आफ्टर इफेक्ट है, जो लॉकडाउन के बाद जो लॉकडाउन के रेस्ट्रिक्शन को जो हटाया गया उसके बाद जो आफ्टर इफेक्ट हुआ वो ये उसका कारण ये pneumonia है। देखिए होता क्या है, जब इन्होंने एक उदाहरण दिया है कि जैसे यूके में covid19 के समय जो रिस्ट्रिक्शन लगाया गया था और जब ये रिस्ट्रिक्शन को हटाया गया तो वहाँ भी इस तरह का, इस तरह के आउटब्रेक देखा गया था। इसे इन्होंने नाम दिया है इम्यूनिटी डेट। इम्यूनिटी डेट क्या है? यानी जब आप रेस्ट्रिक्शन लगाते हैं, जब लॉकडाउन के समय रेस्ट्रिक्शन लगाते हैं तो आप पूरी तरह से अपने आप को सुरक्षित कर लेते हैं। आपका इन पैथोजेन से, जो बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरियाज हैं, वायरस हैं, उनसे आपका सामना नहीं होता और इतने दिनों तक आप इनके कांटेक्ट में नहीं आते, जिसके कारण आपकी जो इम्यूनिटी है इन पैथोजेन्स के अगेंस्ट वो वीक हो जाती है। और जैसे ही ये रिस्ट्रिक्शन हटाया जाता है, जैसे ही आपका सामना होता है इन पैथोजेन से, तो आ, आ, you are you will be more vulnerable towards this pathogens, है ना। तो इसी को कहा जाता है इम्यूनिटी डेट। तो चाइना में भी आ, कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये इम्यूनिटी डेट हो सकता है, है ना, आ, जिसके कारण आ, जो इस तरह का आउटब्रेक देखने को मिला है। बट अभी तक कोई भी जो कॉज है वो अभी तक क्लियर नहीं है। हो सकता है कि ये एक नया वायरस हो, नोवेल पैथोजेंस हो, नोवेल वायरस हो। नोवेल नाम उस वायरस को दिया जाता है जो पहले आ, हमें देखने को नहीं मिला है या फिर जो पहले कभी भी ह्यूमन बीइंग को अफेक्ट नहीं किया हो। जैसे कि covid19 वायरस एक नोवेल coronavirus था, क्योंकि इस इससे पहले उसने किसी भी वायरस को किसी भी ह्यूमन बीइंग को अफेक्ट नहीं किया था। तो हो सकता है कि अगर ये ये जो pneumonia है, मिस्टीरियस pneumonia, हो सकता है ये नोवेल वायरस के कारण हो, है ना, एक नया कोई भी नोवेल पैथोजेंस हो। और अगर ऐसा होता है, अगर कोई नया वायरस होता है, नोवेल पैथोजेंस होता है, तो ये हमारे लिए चिंता का विषय होगा, क्योंकि इसके लिए अभी तक कोई भी वैक्सीन क्रिएट नहीं किया गया है। हाँ, अगर ये एक नॉर्मल pneumonia हुआ, एक आ, ऐसा pneumonia जो माइकोप्लाज्मा के कारण हुआ हो, जिसे माइकोप्लाज्मा pneumonia कहा जाता है, तो ये हमारे लिए चिंता का विषय नहीं है according to expert, because this mycoplasma pneumonia is not very much very much dangerous for the very much harmful for the childrens, है ना। ये हार्मलेस होता है और इस ये नॉर्मली ट्रांसमिट होता है, जैसे covid19 ट्रांसमिट हुआ है। तो होप कि ये uh, कोई नोवेल नोवेल वायरस ना हो, नोवेल पैथोजन ना हो, एक एक नॉर्मल माइकोप्लाज्मा हो। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि pneumonia होता क्या है, ठीक है। pneumonia एक इन्फ्लामेशन डिजीज़ है जिसमें जो आपका एयर सैक्स है, लंग्स में बहुत सारे एयर सैक्स होते हैं जिसके थ्रू एयर है ना ट्रा, ट्रांसफ़र होता है। तो उन एयर सैक्स में जब पानी भर जाता है तो उसे ही pneumonia कहा जाता है। वो उन उसका इन्फ्लेमेशन हो जाता है। वो इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, उसका वो फूलता क्यों है, उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, बैक्टीरिया के कारण, वायरस के कारण या फंगल इन्फेक्शन के कारण, है ना। तो ये pneumonia, तो ये इस तरह के pneumonia के सिम्टम्स अभी चीन में देखने को मिल रहे हैं और ख़ासकर बच्चों में, जो बहुत ही चिंता का विषय है। और जब तक कोई क्लियरिटी नहीं आती है तब तक हम इस पर कुछ भी क्लियर नहीं कर सकते हैं। बट होप कि ये कोई नोवेल पैथोजन के कारण ना हो, एक नॉर्मल pneumonia हो, जो कि माइकोप्लाज्मा pneumonia जिसे कहते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता है, है ना, बच्चों के लिए। तो this is all about the the mysterious pneumonia outbreak in China. Thank you.